हेलो एवरीवन, तो jpsc का online payment का बहुत लोगों के साथ दिक्कत हो रहा है। फॉर्म तो पूरा वो लोग भर ले रहे हैं लेकिन पेमेंट का उन लोग को प्रॉब्लम आ रहा है। तो पेमेंट से रिलेटेड ये वीडियो इसमें पूरा कंप्लीट आपको एक्सप्लेन किया जाएगा कि पेमेंट वगैरह कैसे करना है। देखिए सबसे पहले और जो अप्लाई करने का पेज है वो आपको पता ही होगा, वहाँ पर आपको आ जाना है और यहाँ पर आपको लॉगिन रजिस्टर्ड यूज़र ये वाला सेक्शन दिख रहा होगा। जैसे लॉगिन रजिस्टर्ड यूज़र में आप क्लिक करेंगे तो आपका एक नया पेज खुलेगा कुछ इस तरह का। वहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल लेना है कैंडिडेट का, और यहाँ पर लॉगिन बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे लॉगिन बटन पर क्लिक करिएगा तो पेज थोड़ा सा लोड होगा और उसके बाद पेमेंट का प्रोसेस जो है शुरू हो पाएगा। ठीक है, तो देखिए अब पेमेंट वाला पेज जो यहाँ पर खुल गया है। यहाँ पर आपको सारा डिटेल्स वगैरह नीचे दिया हुआ होगा, तो अगर आप चाहें तो स्क्रॉल करके नीचे डिटेल्स को री वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर स्टेप थ्री में देखिए यहाँ पर पेमेंट प्रोसेस वाला आ रहा होगा लाल रंग से, और इसके ऊपर जाएंगे तो ये ब्लू जैसा हो जाएगा, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो पेमेंट प्रोसेस के ऊपर आपको जाना है और उसके बाद आपका एक पेज ओपन होगा जहाँ पर आपका पेमेंट का सारा प्रोसेस होगा। देखिए तो यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा है कि you are required to pay the examination fee after one working day. अब इसका क्या मतलब है, इसमें बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि देखिए अगर आपने आज फॉर्म भरा है तो आपको एक दिन इंतजार करेंगे, एक वर्किंग डे, यानी कि उसमें सैटरडे संडे काउंट नहीं होता। सैटरडे संडे अगर है तो फिर उसके बाद वाला जो वर्किंग डे है वो एक दिन आपको रुकना पड़ेगा और अगले दिन बारह बजे के बाद जो है अपना पेमेंट का प्रोसेस स्टार्ट करिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो थोड़ा सा आप अगर स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आ रहा होगा continue to pay using S B I collect, ये ऑप्शन आ रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। ठीक है, तो अब ये एस बी आई कलेक्ट का वेबसाइट आपका खुल रहा है। ये पेमेंट गेटवे असल में होता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, तो एकदम ट्रस्टेड है। यहाँ पर देखिए आपको एक टिक लगाना है, ये टिक के ऊपर आप यहाँ पर टिक लगाएंगे और उसके बाद प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका सेलेक्ट पेमेंट कैटेगरी आ रहा होगा, उसमें से आपको चुनना है command combined civil services exam दो हज़ार इक्कीस। ठीक है, उसके बाद जो है आपका जो डिटेल्स है वो आपको फिर से फिल कर देना है। ठीक है, डिटेल्स कौन से डिटेल्स, तो jpsc का रजिस्ट्रेशन नंबर सबसे पहले आपसे पूछेगा। ठीक है, तो यहाँ पर jpsc रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डाल लेना है। अब jpsc रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद अब रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और उसका पेज रीलोड होगा। उसके बाद फिर से आपका जो है सारा डिटेल्स वगैरह यहाँ पर नीचे लिखा होगा और आपसे फिर से एक डिटेल्स लेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको जो है नेम, उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ यानी कैंडिडेट का, उसके बाद कैंडिडेट का मोबाइल नंबर और कैंडिडेट का ईमेल आईडी, ये चार चीज़ आपको भरना है। ठीक है, तो देखिए सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको सेम टू सेम भर लेना है, नाम वही डालना है जो आपने फॉर्म में भरा था, हर चीज़ वही सेम टू सेम डालना है। उसके बाद यहाँ पर जो आपका टेक्स्ट दिख रहा है वो टेक्स्ट को आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। ठीक है, तो ये मैं टेक्स्ट को यहाँ पर फिल कर ले रहा हूँ और उसके बाद सबमिट बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करिएगा तो एक फिर से सेम पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपसे कन्फर्मेशन मांगेगा, तो आप यहाँ पर इसको कन्फर्म कर दीजिए। और फिर देखिए ये पेज खुल रहा है, ज़्यादा पूरा कंप्लीट कंफ्यूजन जो है यहीं पर है, तो इस पेज को थोड़ा सा अच्छे से मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए सबसे ऊपर जो है नेट बैंकिंग का सेक्शन है, तो अगर आप लोग नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग क्या होता है, तो आप लोग किसी किसी के बैंक में नेट बैंकिंग रहता है, किसी में नहीं रहता, सबके में नेट बैंकिंग ऑन नहीं रहता, इसलिए हर कोई इसका यूज़ नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आप में नेट बैंकिंग है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नेट बैंकिंग है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसमें बैंक चार्ज आपका ग्यारह रुपये आठ पैसा कट अस्सी पैसा कटेगा। ठीक है, जितना भी आपका पेमेंट है उसमें आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। और अगर आपका दूसरा बैंक है, मान लीजिए किसी का एक्सिस बैंक में है, किसी का बैंक ऑफ इंडिया में है, तो उसको यहाँ पे क्लिक करना है, अपना बैंक के हिसाब से आपको चुन लेना है जिससे भी आप पेमेंट करोगे। देखिए ज़्यादातर लोगों के पास नेट बैंकिंग होता नहीं है। अब नीचे नीचे वाला सेक्शन में आते हैं, यहाँ पर है कार्ड पेमेंट्स। ठीक है, अब देखिए कार्ड पेमेंट के ऊपर एक चीज़ लिखा हुआ है कि रात को जो है साढ़े ग्यारह बजे और साढ़े बारह यानी साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह के बीच में ये वाला जो सारा चीज़ है ये आपका ऑन नहीं रहेगा, यानी इस समय अगर आप पेमेंट करिएगा तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। रात को साढ़े ग्यारह से रात को साढ़े बारह बजे तक। अब देखिए सबसे पहला ऑप्शन है इसमें आपका रुपे कार्ड का, इसमें आपको कोई पैसा एक्स्ट्रा नहीं लिया जाएगा, लेकिन आपको देखना होगा कि आपके पास रुपे कार्ड है भी कि नहीं है। सिर्फ वो जो आपका डेबिट कार्ड होता है, ए टी एम कार्ड जिसको हम लोग बोलते हैं आम भाषा में, वो सबके पास रुपे कार्ड नहीं होता। ज़्यादातर लोग के पास या तो डेबिट कार्ड होगा या तो फिर डेबिट कार्ड जो होगा वो डेबिट कार्ड के ऊपर मास्टर कार्ड लिखा होगा, ठीक है। आपको देखना होगा अपना डेबिट कार्ड में या ए टी एम कार्ड जो है उसके ऊपर आपको देखना होगा कि उसमें क्या लिखा हुआ है, उसमें मास्टर कार्ड लिखा हुआ है, उसमें क्या लिखा हुआ है, वीज़ा लिखा हुआ है, किसी किसी में वीज़ा लिखा होगा। तो वैसे लोग इससे पेमेंट नहीं कर पाएंगे। क्लिक यहाँ पे क्लिक करने का कोई फायदा नहीं, आप आगे जाएंगे पेमेंट आपका फेल हो जाएगा। हम लोगों ने ट्राई किया था, पेमेंट फेल हो जाता है। तो रुपे कार्ड अगर आपके पास है तभी सिर्फ उसके ऊपर इस तरह का देखिए जो रुपे लिखा आ रहा है ना यहाँ पे, इसी तरह सेम टू सेम आपका रुपे उसके ऊपर लिखा आएगा। तो अगर वो चीज़ है आपका तभी आप उससे आगे बढ़िए, वरना मत बढ़िए। उसके बाद क्रेडिट कार्ड है। अब ज़्यादातर लोगों के पास क्रेडिट कार्ड भी नहीं होगा। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है, किसी भी कंपनी का क्रेडिट कार्ड है, वीज़ा का है, किसी का भी है, तो आप इससे कर सकते हैं, लेकिन क्रेडिट कार्ड भी ज़्यादा लोग के पास नहीं होगा। फिर प्रीपेड कार्ड है। प्रीपेड कार्ड देखिए वो जो है एक्जैक्टली डेबिट कार्ड नहीं होता, यानी जो ए टी एम कार्ड है वो प्रीपेड कार्ड नहीं होता, प्रीपेड कार्ड थोड़ा सा अलग होता है। तो प्रीपेड कार्ड भी मुझे नहीं लगता किसी के पास होगा। उसके बाद फॉरेन कार्ड यहाँ पर ऑन ही नहीं। तो कहने का सीधा सीधा ये मतलब है कि डेबिट कार्ड अगर आपके पास, ज़्यादातर लोग के पास मास्टर, माइस्ट्रो या वीज़ा का होगा, वो लोग अपना डेबिट कार्ड से या ए टी एम कार्ड से पेमेंट नहीं कर पाएंगे, तो उनको दूसरा पेमेंट मेथड इस्तेमाल करना होगा। या तो आप ऊपर नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर लीजिए, या नीचे आएंगे थोड़ा सा देखेंगे तो यहाँ अदर पेमेंट मेथड में यू पी आई आ रहा है। यू पी आई कहने का मतलब है गूगल पे, फोन पे या भीम जो यू पी आई होता है, या फिर पेटीएम का भी आजकल यू पी आई आ गया है, तो उसके थ्रू भी आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। वो मैं आपको करके दिखा दूंगा आगे कैसे होता है। यहाँ पर एक N E F T R T G S, अगर आप N E F T R T G S करना चाहते हैं बैंक वगैरह के थ्रू बहुत लोग क्लिक करता है, तो वहाँ आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। एक बहुत अच्छा ऑप्शन है एस बी आई ब्रांच का, लेकिन इसमें जो है आपका bank charge fifty nine rupees का कटेगा, यानी जो भी आपका पेमेंट है उसमें फिफ्टी नाइन रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा बैंक को। इसमें क्या होगा कि इसमें क्लिक करेगा तो आपको आगे एक चालान मिल जाएगा, ठीक है। चालान क्या होता है, तो चालान आपको प्रिंट कर लेना है, ठीक है। अब वो चालान प्रिंट करके आप ले जाइएगा तो उसमें आपको साथ में अपना पैसा रखना है, जितना भी आपका पैसा होगा। मान लीजिए अगर फिफ्टी रुपीज़ में फिफ्टी नाइन जोड़ेंगे तो एक सौ नौ रुपया होता है, वो एक सौ नौ रुपया आपको कैश में लेकर के जाना है, जरूरी नहीं है कि आपका एस बी आई में आपका अकाउंट हो, ठीक है। और उसके बाद वहाँ पर आपको पेमेंट करना है। कंप्लीट एस बी आई का चालान से कैसे पेमेंट होता है, अगर आपको वो वीडियो देखना है तो यहाँ आई बटन में एक वीडियो आ रहा है, वहाँ से आप देख सकते हैं कि चालान पेमेंट कैसे होता है। फिलहाल मैं आपको दिखाया जाता हूँ कि यू पी आई का पेमेंट कैसे करना है। यहाँ पर मैं यू पी आई के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और फिर यहाँ पर आपसे दो ऑप्शन मिल रहा है आपको, एक वी पी ए लिख रहा है और एक क्यू आर कोड है। देखिए वी पी ए क्या होता है कि आपका एक यू पी आई I D होगा, ठीक है। जैसे मैं मैं उदाहरण के लिए ले रहा हूँ कि A B C D at the rate U P I, इस तरह का आपका एक यू पी आई I D आपको मिलता है। जो भी आप फोन पे, गूगल पे कुछ भी यूज़ करते हो उसके अंदर आपका एक यू पी आई I D होगा, तो वो आप डाल के सबमिट करिएगा तो आपका फोन पे या गूगल पे के अंदर खुल जाएगा एक ऑप्शन, उससे आप कर सकते हो। और नहीं तो एक और ऑप्शन है कि यहाँ पर आप क्यू आर कोड सेलेक्ट कर लीजिए। क्यू आर कोड आप जैसे सेलेक्ट करिएगा तो इस तरह का एक क्यू आर कोड आपके पास आ जाएगा और आपको क्या करना है, सिंपली से यहाँ देखिए एक टाइमर आ रहा है, यानी पाँच मिनट के अंदर आपको पेमेंट कर लेना है। आप अपना मोबाइल खोलेंगे और मोबाइल में गूगल पे, फोन पे जो भी ऐप आप इस्तेमाल करते हैं अपना यू पी आई वाला, उसको खोल के रख लेना है। और उसके अंदर देखिए क्यू आर कोड स्कैन करने का ऑप्शन तो आता ही है, आप लोग हमेशा क्यू आर कोड से पेमेंट किए ही होंगे, तो उसको बस आपको ओपन कर लेना है और उससे यहाँ पर पेमेंट को प्रोसेड कर लेना है, ठीक है। तो मैं अपना यहाँ पर मोबाइल में खोल रहा हूँ और मैं इसको यहाँ पर थोड़ा सा स्कैन करता हूँ, ठीक है। गूगल पे से मैं इसको स्कैन कर ले रहा हूँ। तो जैसे ही गूगल पे में स्कैन किया तो देखिए यहाँ पर आपका पचास रुपये पेमेंट का मुझे ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है। उधर से जब कंटिन्यू किया जाएगा तो मैं यहाँ पर थोड़ा इसका पेमेंट ऑन कर लेता हूँ। तो देखिए गूगल पे से यहाँ पर जो है मेरा पेमेंट डन हो गया है, लेकिन डन होने के बाद भी आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। यहाँ पर तुरंत पेज पेज जो है वो रिफ्रेश नहीं होता, थोड़ा सा आप इंतजार करिए। तो देखिए यहाँ पर पेज रिफ्रेश होकर नया पेज आ गया है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहा होगा। यहाँ पर आप एक click here to download e receipt, यहाँ पर आप रसीद ले सकते हैं। इस पर जैसे क्लिक करिएगा तो इस तरह का एक रसीद खुलेगा और इसमें आप प्रिंट में क्लिक कर दीजिए। प्रिंट में जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, इसमें आप प्रिंटर से ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास प्रिंटर तो प्रिंटर में डायरेक्ट इसका प्रिंट ले सकते हो, नहीं तो आप पी डी एफ में इसको सेव कर सकते हो। तो मैं अभी पी डी एफ में इसको सेव कर ले रहा हूँ और जो भी है इसमें मैं अपना एक नाम डाल देता हूँ। इस फाइल का कुछ भी नाम देने के बाद इसको मैं सेव बटन पर क्लिक करूँगा तो ये जो मेरा पी डी एफ के रूप में इसका रसीद आ जाएगा, ठीक है। और इसको फिर यहाँ पर आप क्लोज कर लें और उसके बाद यहाँ to return to bank collect home page, यहाँ पर आपको जाना है। तो देखिए फिर से वही वाला एस बी आई कलेक्ट का पेज खुल गया, ठीक। अब उसके बाद जब आप ये वाला पेज में जाएंगे, यहाँ पर देखेंगे तो अभी भी ये जो है पेंडिंग दिखा रहा है। देखिए पेंडिंग का ये थोड़ा देर में आपको रिफ्रेश होगा, ठीक है, लगभग एक दो घंटा का टाइम लेता है। तो उसके बाद क्या है कि ये आपका सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। यहाँ पर आपको दिखाने लगेगा कि जो है पेमेंट जो है आपका प्रोसेस सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। एक बार वैसे भी आपके पास बैंक का जो रसीद आ गया तो आप वहाँ पर सेफ रह सकते हैं और थोड़ा दो एक दो घंटा के बाद आप चेक करेंगे तो वहाँ आपका जो है सक्सेसफुल लिखा जाएगा। और फिर यहाँ से जाकर के आप पे, प्रिंट पेमेंट रजिस्ट्रेशन स्लिप में जाएंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन स्लिप भी जो है प्रिंट हो जाएगा। बस यहीं तक की वीडियो था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस तरह का और भी वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेगा। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।